नमस्कार, Hindi highway में आप सबका स्वागत है। मैं हूं Dr.USP प्रसाद और मैं आपको कोर्स के अलावे आपके कैरियर से जुड़ी जानकारी भी अपने वीडियो के द्वारा देता हूं, ताकि आप सही समय पर अपने लिए सही कैरियर चुन सकें। यदि आप केवल बारहवीं कक्षा पास हैं और टीचर बनना चाहते हैं तो ये हो सकता है। कैसे, तो इसे जानने के लिए आप मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको करियर से जुड़ी जानकारी सबसे पहले मिल सके। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ प्राइमरी टीचर कैसे बने। केवल भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में प्राइमरी टीचर होना काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये प्राइमरी टीचर ही छोटे बच्चों में ज्ञान के साथ-साथ संस्कार भी डालते हैं। इनके महत्व का अंदाज़ा इसी से लगाया जा सकता है कि विदेशों में प्राइमरी टीचरों का वेतन अधिक होता है। क्लास वन से फाइव तक को प्राइमरी क्लास कहा जाता है और इसमें पढ़ाने वाले टीचरों को प्राइमरी टीचर्स कहा जाता है। टीचर बनना अपने आप में काफ़ी गर्व की बात है। समाज में टीचर को जितना सम्मान प्राप्त होता है वह शायद ही किसी दूसरे प्रोफेशन वाले को मिल पाता है। आज बहुत सारे युवा टीचर बनना चाहते हैं। आप पूछेंगे क्यों, तो जानिए। पहली बात तो यह है कि एक टीचर को एक निश्चित समय ही अपने विद्यालय में देना पड़ता है। दूसरी बात यह है कि टीचर पढ़ाने के साथ-साथ अपने ज्ञान को भी बढ़ाते रहते हैं। तीसरी बात यह है कि इस जॉब में सैलरी भी आकर्षक है। चौथी बात, दूसरे किसी भी जॉब की अपेक्षा इसमें छुट्टियां अधिक हैं। और पांचवी बात यह है कि यदि एक अस्थायी जीवन बिताने की आप में इच्छा है तो आपके लिए यह जॉब काफ़ी आकर्षक है, यदि इसमें ट्रांसफ़र का चक्कर ना हो। लेकिन आज टीचर बनना इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि बढ़ती जनसंख्या के कारण इसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया है। फिर भी अगर आपने टीचर बनने की ठान ली है तो आपको इसके लिए क्या करना है मैं बताता हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि प्राइमरी टीचर बनने के लिए आप में क्या योग्यताएँ होनी चाहिए। तो आप जान लें कि प्राइमरी टीचर बनने के लिए आपको कम से कम बारहवीं कक्षा पचास प्रतिशत अंकों के साथ पास होना चाहिए। जहाँ तक उम्र सीमा की बात है तो सामान्य यानी जनरल कैटेगरी के लिए उम्र सीमा चालीस वर्ष है। अलग-अलग राज्यों में उम्र सीमा में ये अंतर हो सकता है। आपके पास डी ई एल ई डी यानी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन की डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावे आपको टेट यानी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट भी पास करना होता है। यह टेस्ट उनके लिए पास करना बिल्कुल ज़रूरी है जो किसी सरकारी स्कूल में जॉब पाना चाहते हैं। सभी राज्यों में प्रत्येक साल टेट एग्ज़ाम होते हैं। इस एग्ज़ाम में यदि आप फेल भी हो जाते हैं तो दोबारा भी इसमें बैठ सकते हैं। यदि आप टेट एग्ज़ाम पास कर जाते हैं तो फिर टीचर की वैकेंसी देखें और अप्लाई करें। जॉब पाने के लिए सबसे पहले आपको लिखित परीक्षा उत्तीर्ण होना पड़ेगा। इसके लिए यह ज़रूरी है कि टेट के सिलेबस को अच्छी तरह से देखें, समझें और फिर इसकी पूरी तैयारी करें। बहुत सारे युवा टेट एग्ज़ाम को पास करने के लिए बाज़ार में मिलने वाले गाइड पर निर्भर रहते हैं, लेकिन आप इसके भरोसे ना रहें, क्योंकि गाइड में तो सीमित प्रश्न दिए होते हैं और यदि प्रश्न उससे बाहर आ गया तो फिर आप उसका जवाब नहीं दे पाएंगे। इसलिए आप टेट के सिलेबस को अच्छी तरह से देखें और उस सिलेबस के आधार पर ही अपनी पूरी पूरी तैयारी करें। हाँ, गाइड को आप सहारे के लिए रख सकते हैं, लेकिन पूरी तौर से आप उस पर अप, अपने आप को निर्भर ना करें। लिखित परीक्षा में पास होने के बाद आपको इंटरव्यू भी फेस करना पड़ता है। यदि आप रिटन और इंटरव्यू दोनों में ही पास कर जाते हैं तो फिर आप मेरिट लिस्ट में आ जाते हैं और अब आप प्राइमरी टीचर बन सकते हैं। हाँ, एक बात याद रखें कि यदि आप प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं तो किसी मान्यता प्राप्त कॉलेज से ही कोर्स करें। कई कॉलेज या यूनिवर्सिटी को मान्यता नहीं मिली होती है, इसलिए वहाँ फंसकर आप अपना समय और पैसा दोनों ही बर्बाद ना करें। दोस्तों, मैं आपको लगातार आपके कैरियर से जुड़े कई चीज़ें बताता रहूँगा कि आप अपनी योग्यता के अनुसार कौन सा कैरियर चुन सकते हैं, और इसे जानने के लिए आप मेरे साथ यानी अपने दोस्त Dr.USP प्रसाद के साथ बने रहें।